हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः इस न्यू वीडियो में, जो कि एक शुरुआत है Pedagogy of Special Education, जो कि प्रैक्टिस चलेगी आपकी कंटिन्यू, आपको वीडियो मिलता रहेगा, जो कि पहला प्रैक्टिस सेट है ये, जिसमें आपको नए क्वेश्चंस मिलेंगे, पुराने क्वेश्चंस मिलेंगे और जो एग्जाम में आ चुके हैं वो सभी क्वेश्चंस मिलेंगे। बहुत ही क्रिएटिव और इनोवेटिव मिलेंगे जो आपको एग्जाम में आते हैं। इससे पहले जो भी Special Education MCQ series या मैराथन क्लास Special Education की, उन सभी को भी ज़रूर देखिए। उन सभी का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उन्हें भी देख सकते हैं। एंड, uh, आप Telegram channel से भी जुड़ सकते हैं, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। वहाँ पर आपको पीडीएफ्स और ज़रूरी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। आप जानते हैं कि Special Education में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस अगर आते हैं तो DSSSB, PRT and TGT, CTET, KVS, NVS, REET, Uttar Pradesh Higher Education Service Commission, Assistant Professor and other teaching exam, कहीं भी Special Education से संबंधित क्वेश्चन आते हैं किसी भी Teaching Exam में, आपके लिए बहुत बेनिफिट है। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक और पूरी जानकारी प्राप्त करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन जो कि आपके सामने है। इससे पहले यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप ऐसे ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को प्राप्त करते रहें, जानकारी हासिल करते रहें। जैसा कि आपके सामने पहला सवाल है, question number one, Education for All Handicapped Children Act कब बना? ऑप्शन हमारे पास चार हैं। ऑप्शन ए 1980, ऑप्शन बी 1976, ऑप्शन सी 1975 या फिर ऑप्शन डी 2004। तो इन सभी में चारों में से जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, 1975 यानी कि 1975 में। और ये जो Education for All Handicapped Children Act है, इसी को बाद में आइडिया एक्ट के नाम से जाना जाने लगा है, जो कि 2004 में बना था। अब देखते हैं question number two. Question number two जो कि आपके सामने है, कहता है कि किस अधिनियम में 13 दिव्यांगताएं शामिल, यानी कि 13 डिसेबिलिटीज कौन सा एक्ट कवर करता है? ऑप्शन ए RPWD act 2016, option B NT यानी कि नेशनल ट्रस्ट एक्ट 1999, या फिर ऑप्शन सी आइडिया एक्ट 2004, या फिर ऑप्शन डी लुनासी एक्ट 2012। तो इसमें से हमारा जो सही जवाब है option C is the correct answer, 2004 जो आइडिया एक्ट है उसी में 13 प्रकार की दिव्यांगताएं शामिल हैं।
आप देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका सामने क्वेश्चन नंबर थ्री, जो कहता है कि इमोशनल डिस्टरबेंस नामक दिव्यांगता किस अधिनियम में शामिल है, यानी कि एक ऐसा भी अधिनियम है जो इमोशनल डिस्टरबेंस को एक दिव्यांगता या समस्या मानता है। देखते हैं ऑप्शन ए आइडिया 2004 यानी कि individuals with disabilities education act, option B NT act यानी कि नेशनल ट्रस्ट एक्ट उन्नीस सौ निन्यानवे, option C M H act या नाइनटीन एट्टी सेवन यानी कि मेंटल हेल्थ एक्ट, या फिर ऑप्शन डी लुनासी एक्ट 1912। तो इन चारों में से जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, ये है आइडिया आइडिया एक्ट। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, अंत तक बने रहिए, बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन आपको क्वेश्चंस मिलेंगे और ऐसे क्वेश्चंस जो एग्जाम में आ चुके हैं वो भी आपको मिलेंगे। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ जो आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि ऐसे बच्चे जिन्हें प्रतीकों, व्याकरणिक संरचना, शब्दों को लिखने एवं समझने में समस्या होती है, उन्हें क्या कहा जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए मानसिक रूप से दिव्यांग यानी कि जो मेंटली हैंडीकैप्ड होते हैं, ऑप्शन बी शारीरिक रूप से दिव्यांग यानी कि जो फिजिकली चैलेंज होते हैं, ऑप्शन सी नेत्रहीन यानी कि जो ब्लाइंडनेस होते हैं या जिन्हें हम दृष्टिहीनता या दृष्टिबाधित व्यक्ति कहते हैं, ऑप्शन डी भाषा विकार से ग्रस्त यानी कि सफरिंग फ्रॉम लैंग्वेज डिसऑर्डर। तो चारों में से देखिए, हम जब भी आंसर देते हैं तो हमारे पास चार ऑप्शंस होते हैं, उन्हीं चार ऑप्शंस में से हम बेटर ऑप्शन चुनते हैं। तो इन चारों में से जो हमारा सही जवाब है वो है option D is the correct answer, क्योंकि ये सारी चीज़ें भाषा से संबंधित है, इसीलिए भाषा विकार से ग्रस्त है। Question number five, question number five जो आपके सामने है कि यदि हम बच्चों को श्रवण प्रशिक्षण दें तो वह किन बच्चों के लाभप्रद होगा, यानी कि जो हम ऑडिटरी ट्रेनिंग अगर किसी बच्चे को देते हैं तो वह किन बच्चों के लिए लाभप्रद हो। हर व्यक्ति को तो ऑडिटरी ट्रेनिंग देते नहीं फिरेंगे, जिन्हें ज़रूरत होता है उन्हीं को हम देते हैं। तो चलिए देखते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए जो पूर्णतः श्रवण बाधित बच्चे हो यानी कि जो प्रोफाउंड हियरिंग लॉस हो, जिसे बिल्कुल भी साउंड का आभास ना होता हो, या फिर ऑप्शन बी जो आंशिक श्रवण बाधित बच्चे हों या जो प्रोफाउंड से पहले जितने भी कैटेगरीज हैं, चाहे वो normal, mild, moderate, moderately severe, severe, इन सभी कैटेगरीज में सभी आंशिक यानी कि इन लोगों को एक ऑडिटरी ट्रेनिंग दिया जा सकता है। ऑप्शन सी बाड़ी विकार वाले बच्चे को या जो बोल नहीं सकता है, या फिर ऑप्शन डी भावनात्मक रूप से परेशान बच्चे को, तो किसे दिया जा सकता है? क्वेश्चन नंबर फाइव का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, यानी कि जो आंशिक श्रवण बाधित बच्चे हैं जो थोड़ा बहुत सुन सकते हैं उन्हीं को हम दे सकते हैं। और इसके लिए ऑडिटरी ट्रेनिंग जब भी देते हैं तो एक विशेषज्ञ एक होता है, वही बेहतर तरीके से दे सकता है। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स जो आपके सामने है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग न्यूरोलॉजिकल परिस्थितियों के कारण नहीं होता। यहाँ पर बहुत ध्यान देने वाली बात है कि जो हमारा मेंटल से रिलेटेड है, न्यूरो से संबंधित है, हमारा जो हमारे जो संवेदी से संबंधित है, उसमें से किन परिस्थितियों के कारण होता है। इन चारों में से ऐसा है जो न्यूरोलॉजिकल कंडीशन के द्वारा नहीं होता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। Option A thalassemia, option B प्रमस्तिष्कीय पक्षाघात, option C multiple sclerosis, option D Parkinson's रोग। तो इन चारों में से जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, thalassemia, क्योंकि ये ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम है। एनीमिया की कमी हो जाती है, खून की कमी हो जाती है, ऐसे बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो क्योंकि ये न्यूरोलॉजिकल नहीं है इसलिए थैलेसीमिया हमारा सही जवाब होगा। अब देखिए question number seven, question number seven क्या कहता है कि अविकसित भाषा यानी कि भाषा का विकास नहीं हुआ है, जो अविकसित भाषा किस विकार की अभिलक्षणिक विशेषता है। चलिए देखते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए श्रवण दोष यानी कि हियरिंग लॉस, ऑप्शन बी वाक दोष यानी कि स्पीच डिसऑर्डर, या फिर ऑप्शन सी दृष्टि दोष यानी कि ब्लाइंडनेस, या फिर ऑप्शन डी श्रवण दोष एवं वाक दोष दोनों। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer, कि श्रवण दोष एवं वाक दोष दोनों जो अविकसित भाषा से संबंधित विशेषता को शो करते हैं। अगर भाषा का विकास नहीं है तो वो सही तरीके से अपने वक्तव्य नहीं दे पाएगा और न ही कम्युनिकेशन सही तरीके से हो पाता है। तो ये दोनों जो श्रवण दोष और वाक दोष है ये इसी से रिलेटेड है। अब देखते हैं question number eight. Question number eight जो आपके सामने है क्या कहता है कि यदि किसी श्रवण बाधित बच्चे की पहचान देर से की जाती है तो यह किससे किसे प्रभावित करता है। मान लीजिए कि जल्दी पहचान हो जाती तो ठीक हो जाता बच्चा अगर कोई प्रॉब्लम है तो। अगर किसी बच्चे की पहचान या श्रवण बाधित बच्चे की पहचान देर से की जाती है तो वो किसे क्या प्रभावित करता है। ऑप्शन ए बच्चे की खाने की आदत को, ऑप्शन बी बच्चे के वाक यानी कि स्पीच को, ऑप्शन सी बच्चे की सामाजिक स्थिति को, या फिर ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी, ऑल ऑफ the above. तो क्वेश्चन नंबर एट का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, child speech यानी कि बच्चे के वाक यानी कि जो वाणी का विकास है उसको प्रभावित करती है। अगर कोई श्रवण बाधित बच्चा है, जल्दी पहचान लेते हैं तो जल्दी उसको स्पीच थेरेपी दी जा सकती है, लैंग्वेज थेरेपी दी जा सकती है, उसके अंदर भाषा का विकास किया जाता है। लेकिन अगर जल्दी ना पहचान पाए तो उनको प्रॉब्लम होता है। बाकी अगर श्रवण बाधित है तो उसको खाने की आदत से कोई मतलब नहीं, बच्चे की सामाजिक स्थिति इतनी ज़्यादा प्रभावित नहीं होगी, बट सबसे ज़्यादा जो होगी वो चाइल्ड स्पीच, क्योंकि हमारे यहाँ मेन मुख्य है। अगर इसके बाद ही वो सब सामाजिक स्थितियाँ सारी चीज़ें आती हैं।
इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, ये अधिकतर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं जो कि DSSSB में आ चुके हैं, ध्यान रखिएगा। अब क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। कहता है यदि कोई बच्चा दूर की वस्तुओं को देखते हुए अपना सिर आगे पीछे करता है तो उसे कौन सी दिव्यांगता कहते हैं? ऑप्शन ए श्रवण बाधिता यानी कि हियरिंग इंपेयरमेंट, ऑप्शन बी स्वलीनता यानी कि autism, option C visual impairment यानी कि दृष्टिबाधिता, या फिर ऑप्शन डी सेरेब्रल पॉल्सी यानी कि प्रमस्तिष्कीय पक्षाघात। तो इन क्वेश्चन नंबर नौ का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, ये दृष्टिबाधित होगा क्योंकि वो सही से देख नहीं पा रहा होगा इसलिए वो आगे पीछे करता है। हालांकि जनरली बच्चा जल्दी करता नहीं है, बट इन लोगों को देखिए कोई भी समस्या जब वो, अ, उसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो ज़्यादा होती है, बार-बार किसी चीज़ को करता है, तब हम उसको समस्या की कैटेगरी में लेते हैं। ऐसा नहीं है कि जैसे आप आज नहीं लिख पाते हैं, आपको लिखने में समस्या है, हम बोल दें कि आपको डिस्ग्राफिया है, बिल्कुल नहीं। एक दो दिन में या राइटिंग प्रॉब्लम एक दो दिन में बाकी सुधर सकती है। तो हमेशा कंटिन्यूसली कोई प्रॉब्लम होती है तब हम कहते हैं। अब देखते हैं question number ten, question number दस जो आपके सामने है, ये क्या कहता है कि यदि व्यवहार संबंधी समस्याओं के बारे में, यहाँ पर यदि नहीं लगेगा, व्यवहार संबंधी समस्याओं के बारे में क्या सत्य नहीं है, यानी कि जो अगर व्यवहार संबंधी समस्याएं हैं तो इन चारों ऑप्शन में से क्या सत्य नहीं है, देखते हैं। ऑप्शन ए, यह जीवन में असफलता के कारण उत्पन्न हो सकती है, यानी कि व्यवहार संबंधी समस्या। ऑप्शन बी, यह बच्चे के सामाजिक वातावरण के कारण हो सकती है। ऑप्शन सी, व्यवहार संबंधी समस्याएं आनुवंशिक प्रकृति की होती हैं। ऑप्शन डी, निराशाजनक परिस्थितियों से छुटकारा पाने के लिए बच्चा व्यवहार संबंधी समस्याएं दिखाता है। तो अगर आप देखें तो व्यवहार संबंधी समस्याओं के बारे में जो सत्य नहीं है वो सत्य ऑप्शन सी नहीं है। इसका रीज़न है कि व्यवहार संबंधी समस्याएं आनुवंशिक प्रकृति की नहीं होती हैं, क्योंकि व्यवहार हम बाद में करते हैं, बाद में सीखते हैं, ये परिस्थितिजनक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो सही जवाब है option C is the correct answer. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्यारहवां प्रश्न जो आपके सामने है, कहता है कि निम्नलिखित में से दूरस्थ शिक्षा से संबंधित यानी कि जो डिस्टेंस एजुकेशन उससे क्या संबंधित है, देखते हैं। ऑप्शन ए, विद्यालय में सुव्यवस्थित शिक्षा। ऑप्शन बी, स्थान एवं समय में सुगम्यता। ऑप्शन सी, संरक्षित पाठ्यक्रम के बाहर शिक्षा। ऑप्शन डी, नियमित कक्षा में शिक्षा। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, accessibility in space है। देखिए दूरस्थ शिक्षा में कोई प्रॉब्लम नहीं होता, आप किसी भी समय पढ़िए, कहीं भी पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है ना, आपको प्रतिदिन जाना है, ये उसके लिए बहुत बड़ी एक्सेसिबिलिटी है, इसलिए इसमें option B is the correct answer. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह।
ये कहता है कि एक समावेशी विद्यालय में विद्यार्थी एक ही टेबल पर खाना खाते हैं एवं मैदान में एक ही साथ खेलते हैं, यह किस प्रकार का समावेशन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए राजनीतिक समावेशन, ऑप्शन बी फ़िज़िकल इंक्लूजन यानी कि शारीरिक समावेशन, ऑप्शन सी सामाजिक सामाजिक समावेशन यानी कि सोशल इंक्लूजन, या फिर ऑप्शन डी शैक्षणिक समावेशन यानी कि एजुकेशनल इंक्लूजन। यानी कि अगर फिर से ऑप्शन देख लेते हैं, राजनीतिक समावेशन जो कि पॉलिटिकल इंक्लूजन है, ऑप्शन बी शारीरिक समावेशन यानी कि फ़िज़िकल इंक्लूजन है, ऑप्शन सी सामाजिक समावेशन यानी कि सोशल इंक्लूजन है, या फिर ऑप्शन डी शैक्षणिक समावेशन यानी कि एजुकेशनल इंक्लूजन है। तो इन चारों में से जो क्वेश्चन नंबर बारह का जो हमारा इन चारों में से सही जवाब है वो है option C is the correct answer, सामाजिक समावेशन यानी कि सोशल इंक्लूजन है। क्योंकि जो बच्चे हैं वो जितना ज़्यादा आपस में बातचीत करते हैं तो सोशल जो इंटरेक्शन है वो होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह को देखते हैं हम कि क्या ये इसमें क्या सही होगा या क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है कि समावेशी विद्यालय के मूल तत्व क्या हैं, यानी कि जो what is the main feature of inclusive education. तो मेन फीचर क्या है, इनमें से चार ऑप्शन है हमारे पास। पहला पहुंच, समता एवं अधिकारिता यानी कि access, equality and empowerment. Option B क्षमता, विश्वसनीयता एवं अधिकारिता यानी कि equity, reliability and empowerment. Option C पहुंच, समानता एवं विश्वसनीयता यानी कि access, equality and reliability. Option D सुलभता, समता एवं विश्वसनीयता यानी कि एक्सेसिबिलिटी, इक्विटी एंड रिलायबिलिटी। तो इन चारों में से जो हमारा सही जवाब होगा वो है option A is the correct answer, क्योंकि एक्सेस, इक्वालिटी एंड एम्पावरमेंट की ज़रूरत है। यहाँ पर रिलायबिलिटी इन सब चीज़ों का ज़्यादा महत्व तो नहीं है। अगर उनको एक्सेस है, एक्सेसिबिलिटी है, इक्वालिटी है, एम्पावरमेंट है तो ये बेहतर है। इक्वल अपॉर्चुनिटी उन्हें दीजिए, दैट्स बेटर. तो option A is the correct answer. इन चार ऑप्शंस में से हमें देखना था और ये सब DSSSB में क्वेश्चंस आ चुके हैं, बहुत ध्यान से देखिए। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यानी कि चौदहवां प्रश्न जो आपके सामने है, देखते हैं। ये कहता है कि एक दृष्टिकोण जो यह सुनिश्चित करता है कि सभी की समान अवसरों तक पहुंच हो, क्या कहलाता है? एक दृष्टिकोण जो यह सुनिश्चित करता है कि सभी की समान अवसरों तक पहुंच हो, वो क्या कहलाता है? इसमें चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए प्रासंगिकता यानी कि रिलेवेंस, ऑप्शन बी विश्वसनीयता यानी कि रिलायबिलिटी, ऑप्शन सी समता यानी कि इक्विटी, या फिर ऑप्शन डी जवाबदेही यानी कि अकाउंटेबिलिटी। तो क्वेश्चन नंबर चौदह यानी कि फोर्टीन का जो सही जवाब है option C is the correct answer, equity. अब देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पंद्रहवां प्रश्न जो आपके सामने है, कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा समावेशी शिक्षा का कार्य क्षेत्र नहीं है? ऑप्शन ए, सभी छात्रों को समान रूप से महत्व देना, ये तो बिल्कुल है। ऑप्शन बी, छात्रों के बीच अंतर को समस्या के रूप में देखना, ये थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है। ऑप्शन सी देखते हैं, सांस्कृतिक कार्यक्रमों में सभी छात्रों की भागीदारी बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित करना, ये तो बहुत अच्छा है। ऑप्शन डी देखते हैं, सीखने में आने वाली बाधाओं को कम करना। तो यानी कि क्वेश्चन नंबर 15 का जो हमारा सही जवाब है वो option B is the correct answer, क्योंकि कह रहा है कि छात्रों के बीच अंतर को समस्या के समस्या के रूप में नहीं देखना है, उनमें अंतर है तो उनको हम एक रिसोर्सेज के रूप में देख सकते हैं, उनको एक डेवलपमेंट पॉइंट के रूप में देख सकते हैं। तो ये हमारा मेन उद्देश्य है, इसलिए option B is the correct answer. Question number 16 जो आपके सामने है, कहता है कि निम्नलिखित में से किसमें भौतिक समावेशन मौजूद है। यहाँ पर फिजिकल इंक्लूजन की बात हो रही है। ऑप्शन ए, जब सभी छात्र एक ही क्लब में भाग लेते हैं। ऑप्शन बी, जब सभी छात्र एक साथ खेलते हैं। या ऑप्शन सी, जब सभी छात्रों को सभी सुविधाओं तक समान पहुंच प्राप्त हो। या फिर ऑप्शन डी, जब सभी छात्र अध्यापन अध्ययन में संलग्न हो। तो क्वेश्चन नंबर 16 यानी कि 16 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. कहते हैं कि जब सभी छात्रों की सभी सुविधाओं तक समान पहुंच प्राप्त हो तब कहते हैं कि भैया एकदम उनका इंक्लूजन बेहतर हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं, सत्रहवां कहता है कि संविधान के किस अनुच्छेद में सभी बच्चों यानी कि दिव्यांग सहित को 14 वर्ष की आयु तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का दिशा निर्देश दिया गया। ऐसा कौन सा संविधान का अनुच्छेद है? तो ऑप्शन ए अनुच्छेद 36 यानी कि आर्टिकल 36, ऑप्शन बी अनुच्छेद चौवन यानी कि आर्टिकल 54, ऑप्शन सी अनुच्छेद 34 यानी कि आर्टिकल 34, या फिर ऑप्शन डी अनुच्छेद 45 यानी कि आर्टिकल 45। तो क्वेश्चन नंबर 17 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer, article 45। अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट में कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़रूर करें एंड चैनल में पहली बार है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 जो आपके सामने है कि एक ही कक्षा में विभिन्न योग्यता वाले विद्यार्थियों के अध्यापन अध्ययन की प्रक्रिया क्या कहलाती है, यानी जो टीचिंग लर्निंग है। देखते हैं ऑप्शन ए प्रासंगिक निर्देश यानी कि रिलेवेंस, रिलेवेंट जो इंस्ट्रक्शंस हैं, या फिर ऑप्शन बी विशेष निर्देश यानी कि स्पेशल इंस्ट्रक्शंस हैं, या फिर ऑप्शन सी विभेदित निर्देश यानी कि डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शंस हैं, या फिर ऑप्शन डी मॉड्यूलिंग निर्देश यानी कि मॉड्यूलेटिंग इंस्ट्रक्शंस है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, क्योंकि विभेदित निर्देशन निर्देश इसलिए सही होगा क्योंकि हमारे जब विभिन्न योग्यता वाले विद्यार्थी हैं तो अगर एक जैसा ही सब कुछ देंगे तो किसी को लाभ होगा किसी को नहीं होगा, तो हमें अकॉर्डिंग टू देना होगा, इसलिए एक नहीं बल्कि डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन हो जाएगा।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 जो आपके सामने है, देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 19, प्रश्न 19 कि हम विद्यालयों की भौतिक सुलभता को कैसे बढ़ा सकते हैं, यानी कि जो फिजिकल एक्सेसिबिलिटी है उसको हम कैसे इंक्रीज कर सकते हैं स्कूल में। चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए, अभिभावकों का नज़रिया बदलकर, ऑप्शन बी, जागरूकता पैदा करके, ऑप्शन सी, विद्यालयों में रैंप बनाकर, ऑप्शन डी, सांस्कृतिक माध्यम से। तो क्वेश्चन नंबर 19 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer कि विद्यालयों में रैंप अगर बना देते हैं तो ही फिजिकल होगी। बाकी अभिभावकों का नज़रिया बदलेंगे तो वो तो सब सोसाइटल है, जागरूकता पैदा करेंगे तो सब कम्युनिटी की बात आ जाती है वहाँ पर। सांस्कृतिक माध्यम से ये भी अलग है। तो विद्यार्थी विद्यालयों में रैंप बनाते हैं ना तो वो फिजिकल होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बीसवां प्रश्न जो आपके सामने है कि जब कोई बच्चा लिखने में असमर्थ हो तो कक्षा में क्या करना चाहिए। पहला ऑप्शन ए, उसके शिक्षक को लिखने के लिए कहना। ऑप्शन बी, पर्याप्त समय या श्रुति लेखक प्रदान करना। ऑप्शन सी, उसे लिखने के लिए मना करना, या फिर ऑप्शन डी, उसे पढ़ने के लिए कहना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. कहता है कि पर्याप्त समय या श्रुति लेखक प्रदान करना, यही एक मेन है कि हमें आ, कोई असमर्थ है तो हमें क्या करना चाहिए। हम ऐसे नहीं कर सकते ना कि शिक्षक लिख देगा या कोई और लिख देगा। अगर हर व्यक्ति हमेशा कोई और ही लिखता रहेगा तो इसका मतलब फिर आ, कोई मतलब ही नहीं है। लिखने में असमर्थ है तो हमें एक ऐसी चीज़ कर देना चाहिए, या तो समय दे दो या तो फिर ऐसा लेखक जो उसको उसको सुन करके उसके द्वारा वो लिख सके। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो हमारा सही जवाब होगा option B is the correct answer. तो ये हमारे आज के बीस सवाल आज के प्रैक्टिस में थे। I hope कि आप इन चीज़ों को समझे होंगे। आ, किसी भी तरीके का कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखिए कई सारे लिंक मिलेंगी, आप वहां क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। एंड जितने भी चैनल में वीडियोज हैं आप एक बार ज़रूर देखिए, आपको बहुत लाभ मिलेगा किसी भी एग्जाम में। बहुत सारे लोग सफल भी हुए हैं वीडियोज़ देख करके, क्वेश्चंस को पढ़ करके। तो I hope आपको भी मदद मिलेगी। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।